हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करेंगे Piaget theory of cognitive development की। ये जो थ्योरी है ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके किसी भी टीचिंग एग्ज़ाम के लिए, चाहे वो CTET हो आपका, HPTET हो आपका, या कोई भी टीचिंग एग्ज़ाम हो आपका, उन सब के लिए ये थ्योरी बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और हर साल यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है। सो, बिना टाइम वेस्ट किए लेट्स स्टार्ट। आपकी कॉग्निटिव theory क्या है? कॉग्निटिव का मतलब क्या होता है? कॉग्निटिव का मतलब होता है आपका मेंटल, ठीक है, आपकी मेंटल डेवलपमेंट पे ये theory है। इसमें आपका जो साइंटिस्ट है उनका नाम है जीन पियाजे। जीन पियाजे ने आपको क्या दी थी? कॉग्निटिव theory दी थी, ठीक है। और इन्होंने अब जीन पियाजे के बारे में पहले थोड़ा सा जान लेते हैं, फिर theory के बारे में डिस्कस करेंगे। जीन पियाजे क्या है? आपके स्विस साइकोलॉजिस्ट है, बायोलॉजिस्ट है, फिलोसोफर भी है वो एक। तो वो बहुत ज़्यादा उनका कीन इंटरेस्ट था साइकोलॉजी में, बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था उनका, और कैसे ये डेवलपमेंट होती है, नॉलेज की डेवलपमेंट होती है, उस पर उनका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, ठीक है। और एज वो बायोलॉजिस्ट थे तो उनको बायोलॉजी से उन्होंने ये चीज़ सीखी थी कि उनका इन्वायरमेंट उनका इन्वायरमेंट और उनका जो इन्वायरमेंट में प्रोसेसेस होती है वो उनको अडेप्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है। किसी भी बच्चे को भी अडेप्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है जो भी प्रोसेसेस इन्वायरमेंट में हो रही है। हम क्या करते हैं, अपने इन्वायरमेंट को रिस्पॉन्ड करते हैं, ठीक है। और वो उनको हम क्या बोलते हैं, चाइल्ड साइकोलॉजी का फादर भी बोला जाता है। किसको? Jean Piaget is called the father of child psychology. एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है यहाँ से ही। और उन्होंने क्या कहा था, उन्होंने कहा था कि चिल्ड्रन क्या है, आपके लिटिल साइंटिस्ट है, ठीक है। उन्होंने ऐसा क्यों कहा था? क्यों पहले तो उनका ये सीन था कि उन्होंने क्या करना था, उनको बच्चों की जो डेवलपमेंट थी, जो मेंटल डेवलपमेंट बच्चे के अंदर होती है, वो उसके उसके बारे में बहुत क्यूरियस थे जानने के लिए कि उनको पता करना था कैसे होती है, क्यों होती है और किस स्टेज में क्या क्या चेंजेस आते हैं बच्चे के अंदर। तो उन्होंने अपने ही तीन बच्चों पे एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने अपने ही तीन बच्चों पे एक्सपेरिमेंट किया, उनको डे नाइट ऑब्जर्व किया कि उनके अंदर कब क्या चेंज आ रहा है, वो किस सिचुएशन में क्या रिएक्ट कर रहे हैं। तो उन्होंने क्या किया, अपने ही बच्चों पे एक्सपेरिमेंट करके ये theory दी गई है। तो उन्होंने, और उसके बाद क्या था, उन्होंने ये कहा था जो आपका बच्चे होते हैं वो क्या है, एक्टिव बिल्डर्स है। क्या है, एक्टिव बिल्डर्स है। किस चीज़ के? नॉलेज के। कि मतलब बच्चे जो है वो नॉलेज बहुत जल्दी गेन करते हैं, बहुत जल्दी गेन करते हैं। और बच्चे सीखते कैसे हैं, बच्चे सीखते बाय परफॉर्मिंग, ठीक है, कोई एक्टिविटी करते हैं और उस चीज़ से क्या वो करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं चीज़ों को। अब कुछ छोटा बच्चा आपने देखा ही होगा कि उनके पास कोई टॉय होगा तो वो क्या करेंगे, उस टॉय को पहले तो थोड़ी देर खेल लेंगे, फिर उसके बाद उसकी मैकेनिक की स्टार्ट हो जाएगी। वो क्या करेंगे, उसको तोड़ने लग जाएंगे, मरोड़ने लग जाएंगे कि, और फिर अगर उसके पास कोई कार है तो वो देखेगा कि टायर ऐसे निकलता है, ऐसे लग भी जाता है। तो वो क्या कर रहे हैं, एक्सप्लोर कर रहे हैं चीज़ों को, और उससे वो क्या सीख रहे हैं, नई नई चीज़ें सीख रहे हैं। और बच्चे क्या होते हैं, क्यूरियस होते हैं हमेशा, क्यों, क्या, कैसे, वो पूछते ही रहते हैं, ऐसा क्यों होता है, कैसे होता है, ऐसा ही क्यों होता है। तो वो सारी चीज़ें क्या है, बच्चा बहुत ज़्यादा क्यूरियस होता है, उसका माइंड क्या है, साइंटिस्ट की तरह है, हमेशा क्वेश्चन करता ही रहता है। इसलिए उन्होंने क्या कहा था, इसको बच्चों को लिटिल साइंटिस्ट कहा था। ये थी आपकी जीन पियाजे के बारे में थोड़ी सी बातें। नेक्स्ट बात करेंगे अब COGNITIVE DEVELOPMENT की। नेक्स्ट क्या बात करेंगे हम, COGNITIVE DEVELOPMENT की। COGNITIVE DEVELOPMENT बोले या हम इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट बोले, इसका मतलब भी सेम होता है। या हम बोले कि आपकी मेंटल स्किल्स, अगर हम बोले कि मेंटल स्किल्स, ये भी यही होता है कि पियाजे ने किस किस बारे में आपकी मेंटल स्किल्स पे फोकस किया था कि मेंटली बच्चा कैसे डेवलप करता है। तो उन्होंने ये कहा था जो COGNITIVE DEVELOPMENT है वो दो प्रोसेसेस में होती है आपकी, ठीक है, दो स्टेजेस में बोल सकते हैं। या तो हम पहले कॉग्निटिव प्रोसेसेस होगी, उन प्रोसेसेस की वजह से जो स्टेजेस है उनमें चेंज आएंगे, बच्चे के एज वाइज चेंज आएगा, ठीक है। प्रोसेसेस हो रही है एक साइड, साइड बाय साइड, मतलब हैंड इन हैंड होगा, साइड बाय साइड चलता रहेगा। एक साइड से प्रोसेस हो रही है, दूसरी साइड से आपके जो स्टेजेस है उनमें बच्चे की डेवलपमेंट होती जाएगी। तो उन्होंने बात की थी कि हमारा ह्यूमन ब्रेन क्या है, दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। हमारा ह्यूमन ब्रेन क्या है, दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। आपका जो फिर उसमें एक में है आपका कॉग्निटिव स्ट्रक्चर, एक में है आपका कॉग्निटिव फंक्शनिंग। कॉग्निटिव स्ट्रक्चर क्या है, आप इसको बोल सकते हैं कि एक रूम है, स्ट्रक्चर मतलब कुछ रूम, ठीक है। आपके ब्रेन में एक रूम है, उस रूम को हमने क्या बोला, स्कीमा, ठीक है। उस रूम के अंदर क्या है, नॉलेज है, ठीक है। स्कीमा क्या है, a room full of knowledge, a small room full of knowledge, ठीक है। अब ये नॉलेज क्या करती है, ये स्कीमा क्या करता है, हमारे को अपने एनवायरनमेंट के साथ इंटरैक्ट करने में और अडेप्ट करने में हेल्प करता है, ठीक है। क्या करता है ये स्कीमा हमारे को, जो स्मॉल नॉलेज है हमारे अंदर, ये नॉलेज इनहेरिटेड भी हो सकती है, हम ऑलरेडी हमको आती है वो चीज़, ठीक है। अब बच्चा है उसको रोना कोई सिखाता नहीं है, ठीक है, वो क्या है, वो ऑलरेडी आता है, उसको पहले से ही आता है ना, हंसना कोई नहीं सिखाता उसको, रोना कोई नहीं सिखाता, ठीक है, वो उसको पहले से ही आता है, तो वो क्या है, इनहेरिटेड है।
ठीक है। अब उस इनहेरिटेड नॉलेज से वो क्या करता है, अपने आप को जो इन्वायरमेंट है उसके अराउंड उसमें एडजस्ट करने की कोशिश करता है। भूख लगता है तो वो रोने लग जाता है। वो क्या है, उसकी एक स्कीमा था उसके पास, एक नॉलेज थी, उसको उसने इम्प्लीमेंट किया, ठीक है। अब आपकी फंक्शनिंग कैसे स्टार्ट होगी, आपकी स्कीमा तो आ गया, ठीक है। अब आपका एसिमिलेशन और अकोमोडेशन जो है वो क्या है आपका, आ, ये आपको क्या करेगा, अडेप्ट करने में हेल्प करेगा, ठीक है। एसिमिलेशन मतलब कुछ नई इंफॉर्मेशन इस स्कीमा में ऐड करना, ठीक है, कुछ नई इंफॉर्मेशन ऐड करना। और अकोमोडेशन मतलब उस अब जो आपकी नॉलेज थी उसको आपने मॉडिफाई किया, ठीक है। जब आप मॉडिफाई करते हो वो होता है अकोमोडेशन। और ये दोनों चीज़ें एसिमिलेशन और अकोमोडेशन क्यों होती है, क्योंकि ये आपको अडेप्ट करने में हेल्प करती हैं। अभी आपको ये चीज़ें समझ नहीं आ रही होंगी, ये जस्ट ब्रीफ है, अभी आगे आपको एग्जाम्पल के थ्रू ये अच्छे से समझ आ जाएगी। फिर उस वजह से जब आप अडेप्ट कर लेते हो तो आप क्या पहुंच जाते हो, एक इक्विलिब्रेशन पे पहुंच जाते हो कि अब आपका एक बैलेंस बनता है। इक्वी का मतलब क्या होता है, एक बैलेंस बन जाता है। और डिसइक्विलिब्रेशन का मतलब हुआ कि कोई बैलेंस नहीं बनता, बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है। ये आगे समझेंगे कहाँ ये टर्मिनोलॉजीज यूज होती है और कैसे आपको समझ आएगी। नेक्स्ट उन्होंने बात की स्टेजेस की। स्टेजेस में बोलेंगे तो हमारे पास है सेंसरी मोटर स्टेज, आपकी बर्थ से लेके टू इयर्स तक, प्री ऑपरेशनल स्टेज टू से इलेवन ईयर्स तक, ये भी फर्दर दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। फिर आपका है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, ये है आपकी सेवन से इलेवन ईयर्स तक, and formal operation your adolescence age जो होती है वो है ये, ठीक है। आगे इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे, सो लेट्स स्टार्ट. अच्छा, अब पियाजे ने क्या किया था, पियाजे ने अपनी थ्योरी में जो है चार इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के बारे में बात की थी। सी, ये जो फैक्टर्स हैं ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है और बहुत सारे लोग इसको कंफ्यूज कर लेते हैं, इसमें कंफ्यूजन हो जाता है उनको और वो गलत आंसर कर लेते हैं। वो क्या बात करते हैं, वो ये बोलते हैं कि जो क्वेश्चन कुछ ऐसा बनता है कि पियाजे किस चीज़ को अपनी थ्योरी में कंसिडर नहीं करते, क्योंकि पियाजे क्या थे, वो सोशल इंटरेक्शन को ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं, इम्पोर्टेंस नहीं देते, बट उन्होंने क्या किया था, अपने थ्योरी में इस फैक्टर के बारे में बात ज़रूर की थी। उनके जो थ्योरी है उसमें वो ज़्यादा इम्पोर्टेंस किस चीज़ को नहीं देते, लैंग्वेज को नहीं देते, ठीक है। इसको आप मार्क कर सकते हो, लिख सकते हो खुद, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनता है। क्वेश्चन इसी थ्योरी से बनेगा, इससे बाहर कुछ भी नहीं जाएगा आपका, जो मैं आपको वीडियो में समझा रही हूँ। बस कुछ चीज़ें आपको रिमेंबर करनी है कि लैंग्वेज क्या है, उसको पियाजे ने ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दी थी, सोशल इंटरेक्शन को फिर भी थोड़ी इंपॉर्टेंस दी थी उन्होंने। उन्होंने बोला था सोशल इंटरेक्शन से क्या होता है अभी समझेंगे, बट ये चीज़ याद रख लेना, social interaction one of the four factors है आपके पियाजे की थ्योरी के, लैंग्वेज नहीं है। ठीक है, तो बात करते हैं फर्स्ट फैक्टर की, दैट इज एक्टिविटी। उन्होंने ये कहा था कि बच्चा क्या करता है, लर्न, लर्न करता है किससे, करने से। ठीक है, लर्निंग बाय डूइंग का उन्होंने फैक्टर रखा था कि बच्चा जो एक्टिविटी करेगा उससे सीखेगा, कुछ नई चीज़ें सीखेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको ये दूं, मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपकी ग्रोथ और एनवायरनमेंट वाली वीडियो में, सॉरी डेवलपमेंट वाली वीडियो में भी एग्जांपल दिया था कि बच्चा क्या है, नई नई चीज़ें हमारे अंदर डेवलपमेंट कैसे होती है। अब बच्चा है उसके हम रोज़ प्लांट के आगे उसको रख देते हैं तो वो क्या कर लेता है, उस रोज़ प्लांट को टच कर लेता है और उसको वो कांटे चुभ जाते हैं। ठीक है, अब उसने क्या किया यहाँ पर, उसने लर्न की एक स्किल कि हमारे को अगर रोज़ प्लांट के पास जाना है तो उसके थॉर्न्स से हमारे को बचना है। ठीक है, उस कांटों से हमारे को बचना है। ठीक है, तो उसने क्या किया, लर्न किया किससे, एक्टिविटी करने से, कुछ लर्न किया उसने एक्टिविटी से। अब जो आपके प्री स्कूल के बच्चे होते हैं तो उनको क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिविटी करवाते हैं, विजुअल एड्स दिखाते हैं ताकि वो क्या करे, सीख सके, देखने से सीख सके या करने से सीख सके। उनसे कलरिंग करवाते हैं कि एप्पल का कलर रेड होता है तो रेड कलर उसमें करवाते हैं, तो वो क्या है, लर्निंग बाय डूइंग का कंसेप्ट फॉलो करते हैं। तो उन्होंने पियाजे ने फर्स्ट चीज़ क्या बात की, इंपॉर्टेंस किसको दी, एक्टिविटी को दी। सेकंड उन्होंने मैच्योर, मैच्योरिटी की बात की। अब मैच्योरिटी क्या है, मैंने क्या बोला आपको, फर्स्ट में हमने एग्जाम्पल लिया रोज़ प्लांट का। तो अब नेक्स्ट टाइम बच्चा जब रोज़ प्लांट के पास जाएगा वो उसको वहाँ से टच नहीं करेगा, वो उसके कांटे देख के उसको टच करेगा। वो क्या है, उसके अंदर मैच्योरिटी है। मैच्योरिटी मतलब लर्निंग समवेयर। ठीक है, हमने ये बात की थी अपने ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाली वीडियो में। तो क्या है मैच्योरिटी, क्या है, लर्निंग है। ये कहाँ से आती है, आपके हेरिडिटी भी हो सकती है, आपकी हेरिडिटी भी इन्होंने कहा था कि इम्पॉर्टेंट है आपके। ठीक है, और आपकी मैच्योरेशन जो है वो किस चीज़ से आती है, एक्सपीरियंस की वजह से आती है। जैसे बच्चे ने अब सीख लिया कि रोज़ प्लांट को टच ऐसे नहीं करते, हम आपको केयरफुल रहना पड़ता है जब हम रोज़ प्लांट को टच करते हैं। तो वो क्या था, मैच्योरिटी उसके अंदर आ गई है टुवर्ड्स दैट कंसेप्ट। नेक्स्ट उन्होंने बात की थी सोशल इंटरेक्शन की। उन्होंने ये सोशल इंटरेक्शन की जो बात की थी, उन्होंने ये नहीं कहा था कि आपको किसी को कॉपी करना है। ठीक है, हम किसी से बात कर रहे हैं तो हम एज इट इज़ उनकी तरह ही हो जाए या कुछ वैसा करना है, उन्होंने ऐसी बात नहीं की थी। उन्होंने ये बात की थी कि जब हम इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्ट करते हैं, बाहर लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, तो हमारे को अपने ही बारे में कुछ नई नई चीज़ें जानने को मिलती है, हम अपने आप में ही वर्कआउट कर रहे हैं।
वैसे इनडायरेक्टली उन्होंने कहा था कि, डायरेक्टली नहीं कहा था कि जो इन्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है हमारे इसमें डेवलपमेंट में, बट इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं सोशल इंटरेक्शन या जो सोशल एक्सपीरियंसेस है वो भी हमारी लाइफ में काउंट होते हैं। नेक्स्ट जो बात थी इक्विलिब्रेशन की, ये है, इसका मतलब क्या होता है कि एक बैलेंस बनाना है। किसके बीच में बैलेंस बनाना है आपका, किस नॉलेज के बीच में, ठीक है। कुछ चीज़ें आपको पहले से पता होगी, कुछ चीज़ें आपको अभी मैंने बताई, तो उसमें क्या करना है आपको, जो चीज़ें आपको ठीक लगी आपको क्या करनी है, वो चीज़ें अडेप्ट करनी है, मॉडिफाई करनी है, अकोमोडेट करनी है अपने अंदर, ठीक है। आप उसको अकोमोडेट करोगे तो क्या होगा, एक बैलेंस बन जाएगा, ठीक है। कुछ कंसेप्ट्स आपके पहले क्लियर हो गए, कुछ कंसेप्ट आपके इस वीडियो के बाद क्लियर हो जाएंगे, तो ये क्या बन जाएगा, एक बैलेंस बन जाएगा, एक इक्विलिब्रेशन बन जाएगा, ठीक है। अब ये था चार इंपॉर्टेंट फैक्टर्स आपके पियाजे की थ्योरी के। नेक्स्ट बात करेंगे इंपॉर्टेंट टर्म्स की। हमने वैसे थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर दिया है तो बट फिर भी एक रिवीजन हो जाएगा आपका। स्कीमा क्या है आपकी, स्मॉल रूम ऑफ नॉलेज या पॉकेट ऑफ पॉकेट है आपकी इंफॉर्मेशन की, ठीक है। स्मॉल स्मॉल पॉकेट्स है इंफॉर्मेशन की, एक रूम है आपका इंफॉर्मेशन का, किसमें, ब्रेन में, ठीक है, वो है आपका स्कीमा। अब ऑर्गेनाइजेशन क्या है, ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या है, हम इन स्कीमास को ऑर्गेनाइज करते हैं, ठीक है, क्लासीफाई करते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल, आपको एक एग्जांपल देती हूँ। बच्चे को पता है कि ए, कोई एनिमल है डॉग, उसका क्या है, फोर लेग्स है उसके पास, क्या है, फोर लेग्स है, ठीक है। तो वो क्या है, डॉग है, और उसने क्या देखा कि डॉग को हम घर पे रखते हैं, ये क्या बना दिया उसने, एक स्कीमा बना दिया, एक नॉलेज उसके पास अपने ब्रेन में स्टोर हो गई। अब क्या है, नेक्स्ट उसने एक एनिमल देखा लायन, ठीक है, उसने क्या देखा, उसने लायन को देखा। अब वो ये बोलने लग गया कि लायन को क्या करते हैं, लायन को भी घर पे रखने लग जाते हैं, उसको भी डोमेस्टिकेट कर देते हैं। बट ऐसा नहीं हो सकता है, उसकी मम्मा ने उसको मना किया कि ऐसा नहीं हो सकता है। तो ये क्या है, अब उस अब उसने ये पूछा क्यों नहीं हो सकता है, क्योंकि आपने बोला कि लायन क्या है, एक जंगल में रहने वाला एनिमल है, उसको हम डोमेस्टिकेट नहीं कर सकते, वो बहुत ज़्यादा हार्मफुल है हमारे लिए। तो फिर क्या होता है इससे, अब बच्चे की मन दिमाग में क्या हुआ, उसने क्लासीफाई किया कि हमारे पास दो टाइप्स के एनिमल है, एक है जिसको हम डोमेस्टिकेट कर सकते हैं और एक है जिसको हम डोमेस्टिकेट नहीं कर सकते।
ठीक है, उन्होंने ये बोला। अब उसके दिमाग में क्या होगी, क्लासिफिकेशन होगी, जो उसकी स्कीमा थी उसकी ऑर्गेनाइजेशन होगी कि एनिमल्स बहुत सारे हैं जिसकी फोर लेग्स होती है, बट कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जिसको हम डोमेस्टिकेट कर सकते हैं और कुछ को हम नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट बात है आपकी एसिमिलेशन की। एसिमिलेशन है, यहाँ पर ये ब्रॉडनिंग है, सॉरी ये गलती से टाइपिंग एरर है, तो ये ब्रॉडनिंग है। ब्रॉडनिंग ऑफ, ब्रॉडनिंग ऑफ क्या है आपकी existing knowledge in to add a new information. ठीक है, आप क्या करते हैं, जो आपकी एग्जिस्टिंग नॉलेज है, अब आपने क्या किया, जब आपने क्लासीफाई करने को बोला उसको, आपने उसमें जब उसने बोला कि हम क्या करते हैं लायन को भी डोमेस्टिकेट करते हैं, तो आपने उसको जब मना किया तो क्या हो गया, उसकी नॉलेज में न्यू इंफॉर्मेशन ऐड हो गई कि लायन को हम डोमेस्टिकेट नहीं कर सकते हैं। तो ये क्या है, आप ब्रॉड कर रहे हो उसके स्कीमा को, जो उसकी एग्जिस्टिंग स्कीमा थी कि हमारे पास फोर लेग्ड एनिमल है उसको हम डोमेस्टिकेट, हर फोर लेग एनिमल को हम डोमेस्टिकेट कर सकते हैं, बट ऐसा नहीं हो सकता। जब आपने उसको ये समझाया तो आपने क्या किया, उसकी इंफॉर्मेशन में नई चीज़ ऐड की है, उसकी स्कीमा में नई चीज़ ऐड की है। अब उसने क्या किया, उस स्कीम को, इस स्कीमा को उसने उस जो नॉलेज थी उसको क्या किया, मॉडिफाई किया। अब उसको समझ आ गया है हमें कि क्या करना है, हमारे को हर एनिमल को डोमेस्टिकेट नहीं कर सकते, जो फ्रेंडली एनिमल है हम उनको ही डोमेस्टिकेट कर सकते हैं, कुछ एनिमल्स हमारे हार्म भी पहुंचा सकते हैं, हम उनको डोमेस्टिकेट नहीं कर सकते। तो वो उसने क्या किया, अपनी प्रीवियस नॉलेज में मॉडिफिकेशंस की, ठीक है, उसने मॉडिफिकेशन की और इस वजह से क्या हो गया, एक बैलेंस बन गया उसकी प्रीवियस नॉलेज और न्यू नॉलेज के बीच में। तो ये क्या है, इक्विलिब्रेशन। ठीक है, ये थी आपकी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज। आई होप आपको समझ आ गया होगा स्कीमा क्या है, एक छोटा सा रूम है नॉलेज का। ऑर्गेनाइज कैसे करते हैं हम स्कीमास को, क्लासीफाई करके ऑर्गेनाइज कर लेते हैं कि कौन सी चीज़ कैसे होगी। फिर एसिमिलेशन क्या है, आपकी जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है उसमें आपने कोई न्यू इन्फॉर्मेशन ऐड कर दी। अकोमोडेशन क्या है, उस ऐड इंफॉर्मेशन को आपने मॉडिफाई कर दिया, कुछ तो चेंज आया होगा आपकी सोच में, थॉट में, कि पहले आपकी थॉट कुछ और थी, अब आपकी थॉट कुछ और हो गई होगी, और उस थॉट की वजह से क्या बन गया, एक बैलेंस बन गया। अगर आप सेटिस्फाई हो तो आपको एक बैलेंस नज़र आएगा। ठीक है, तो ये थी आपकी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज। अब आपको एक इस बार इस प्रोसेस को जो आपकी मेंटल या इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट की जो प्रोसेस है इसको हम एक बार ढंग से समझते हैं। हमने क्या बोला, आपके पास एसिमिलेशन है, क्या है आपके पास? एसिमिलेशन है। एसिमिलेशन क्या है आपके पास? जैसे हमने बोला कि डॉग क्या है, एक फोर लेग एनिमल है, ठीक है, फोर लेग्ड एनिमल है और उसको हम घर पे रख सकते हैं। तो ये क्या था, बच्चा था, बहुत ज़्यादा बैलेंस था उसके दिमाग में, ठीक है, उसको लगता था कोई भी फोर लेग्ड एनिमल है हम उसको घर पे डोमेस्टिकेट कर सकते हैं। फिर क्या हुआ, एक नई सिचुएशन अराइज हुई, एक नई सिचुएशन आई। उस सिचुएशन में क्या हुआ, उस सिचुएशन में ये हुआ कि उसने अब जिद कर ली कि मुझे लायन को ही घर पे रखना है, ठीक है। अब न्यू सिचुएशन क्या आई, उसने क्या बोला, उस लायन को घर पे रखना है। अब उसकी मम्मा ने उसको समझाया कि ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है, क्योंकि लायन क्या है, हार्मफुल एनिमल है, वो डोमेस्टिकेट नहीं किया जा सकता है, वो कहाँ रहता है, जंगल में रहता है वो। अब बच्चे ने उस चीज़ को समझने की कोशिश की, बट उससे पहले क्या हुआ, उसको एक डिसबैलेंस हुआ उसकी सोच में, ठीक है, एक डिसबैलेंस हुआ, डिसइक्विलिब्रेशन हुआ उसके थॉट में, ठीक है। अब उसने क्या किया, अब उसको समझ आने लग गया, ठीक है, डिसबैलेंस हो गया, डिसबैलेंस के बाद उसको समझ आने लग गया कि क्या, ठीक है, अगर हम लायन को घर पे रखेंगे तो क्या होगी, प्रॉब्लम हो जाएगी, वो हमें काट सकता है, हमारा कोई खा लेगा वो, ठीक है, बच्चा डर जाएगा उस चीज़ से। तो उसने क्या किया, उसने उस चीज़ को अकोमोडेट कर लिया, ठीक है, उस जो उसकी मम्मा ने उसको सिखाया उसने उसको समझ लिया, उसने अपने अंदर अकोमोडेट कर लिया, अपनी सोच को मॉडिफाई कर लिया कि हर फोर लेग एनिमल हम घर पे नहीं रख सकते हैं, हर एनिमल डोमेस्टिकेट नहीं हो सकता है, क्योंकि कुछ एनिमल्स हमारे लिए हार्मफुल है और कुछ हमारे लिए फ्रेंडली है, ठीक है। उसने क्या किया, एग्जिस्टिंग स्कीमा में अपनी नॉलेज को क्या कर दिया, अकोमोडेट कर दिया, मॉडिफाई कर ली अपनी नॉलेज, ठीक है। आपको अकोमोडेट समझ आ गया। अब इस चीज़ से क्या करेगा वो, अकोमोडेट कर लिया तो अब वो उसको अडेप्ट करने लग जाएगा। अगर अब उसको समझ आ जाएगा कि कैट है तो वो कैट को घर पे रख सकता है, ठीक है। और इसके बाद क्या हो गया, एक बैलेंस बन गया उसकी पुरानी नॉलेज में और नई नॉलेज में, ठीक है। अब वो बैलेंस बन गया और यही बैलेंस क्या बन गया, नेक्स्ट स्कीमा बन गया। क्या बन गया, नेक्स्ट स्कीमा बन गया, स्कीमा बन गया आपका नेक्स्ट। अब क्या हो गया, तो एक नई चीज आ गई यहाँ पर। अब उसके पास एक नया स्कीमा क्या बन गया कि हर एनिमल डोमेस्टिकेट नहीं किया जा सकता, कुछ हार्मफुल होते हैं, कुछ यूज़फुल होते हैं हमारे लिए। तो ऐसे ही अब नेक्स्ट क्या होगा, नेक्स्ट और कुछ उसको नई चीज़ पता लगेगी, उसमें वो अब इस चीज़ में उसको कुछ नई चीज़ पता लगेगी, फिर वो एसिमुलेट करेगा, फिर एक उसके सामने नई सिचुएशन आएगी, फिर डिसबैलेंस होगा, फिर उस चीज़ को समझने की कोशिश करेगा, अकोमोडेट करेगा, मॉडिफाई करेगा, फिर नया स्कीमा बन जाएगा। तो ये क्या है, एक पूरी प्रोसेस है किस चीज़ की, आपकी मेंटल डेवलपमेंट की एक प्रोसेस है। होप आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट अब बात करेंगे स्टेजेस ऑफ COGNITIVE DEVELOPMENT की। हमने बात की थी कि PIAGET ने क्या कॉग्निटिव प्रोसेसेस के बारे में स्टडी किया था और स्टेजेस के बारे में स्टडी किया था। हमने प्रोसेसेस समझ ली है कि कैसे कैसे स्कीमा होता है, फिर कैसे वो उसको ऑर्गेनाइज करते हैं, फिर एसिमिलेशन होती है, फिर अकोमोडेशन होती है और फिर एक बैलेंस बन जाता है। तो फर्स्ट बात करेंगे फर्स्ट स्टेज की, जो है आपकी सेंसरी मोटर स्टेज, ठीक है, आपकी बर्थ से टू इयर्स तक होती है। इसमें क्या होता है, बच्चा क्या है अपनी सेंसेस के थ्रू सीखता है, उसकी सेंसेस क्या उसकी टीचर बन जाती है। मतलब वो अपनी चीज़ें कैसे लर्न करता है, कैसे सीखता है, टच करके, सुनकर, स्मेल करके, टेस्ट करके। तो वो दो साल तक इसी चीज़ से सीखता है, उसको कोई सिखा नहीं सकता, हर चीज़ वो सीखता है। रिफ्लेक्स एक्शंस के थ्रू वो वर्क करता है। आपके जितने भी ग्रॉस मोटर स्किल्स हैं, हमने पढ़ी थी ना ग्रॉस मोटर स्किल्स अपनी ग्रोथ वाली वीडियो में, तो ग्रॉस मोटर स्किल्स क्या है आपकी, बहुत ब्रॉड टर्म्स में, ठीक है, बड़ी मसल्स, जब आपकी जब आपकी बड़ी मसल्स वर्क करती है, मतलब आपकी लेग मसल्स वर्क करेगी, लेग मसल्स या आपकी आर्म मसल्स, तो ये क्या है, बच्चा क्या करता है, अगर उसको किसी चीज़ से प्रॉब्लम होती है तो वो क्या करेगा, अपने हाथ पैर मारेगा, ठीक है, हिलाएगा, मारेगा, ये सब कुछ क्या है, वो उसकी ग्रॉस मोटर स्किल्स है। वो कैसे रिएक्ट करता है, अपने रिफ्लेक्स एक्शंस के थ्रू रिएक्ट करता है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है, वो क्या करने लग जाएगा टुवर्ड्स दी एंड, थोड़ा आप बोल सकते हैं एक डेढ़ साल, एक साल तक होते होते बच्चा क्या करेगा, इमिटेट करने लग जाएगा। अगर उस जैसे वो इमिटेट वो अपनी मम्मी डैडी की तो कम ही करेगा, जैसे कोई एनिमल है उसको फ्रीक्वेंटली सुनता है तो वो उसको इमिटेट करने लग जाएगा, उनकी आवाज़ें निकालने लग जाएगा। फिर जो इसका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है इस स्टेज का, that is your objects permanence. ये क्वेश्चन बहुत बार आता है। अभी तक क्या होता था, मतलब आपका ये बोल सकते हैं बर्थ से लेके टेन मंथ्स या ट्वेल्व मंथ्स तक ये होता है कि आपको क्या है, अगर बच्चे के सामने कोई चीज़ है, ठीक है, फ़ोन है फॉर एग्जांपल, आप उसको फ़ोन देते हो तो वो उसको लगेगा फ़ोन आपने उसको दे दिया, आप उसको वो उसको पकड़ के रखेगा। बट अगर आप उससे फ़ोन ले लेते हो और ये बोल देते हो कि चिड़िया लेगी या कोई ले गया या मैंने दे दिया, तो उसको लगेगा कि वो सच में दे गया, दे दिया। क्योंकि इसमें ऐसा होता है कि बच्चे को लगता है जो चीज़ उसकी साइट में नहीं है वो चीज़ है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करती, वो चीज़ गुम हो गई है, ठीक है। बट जब इस स्टेज की एंड आने लगती है, मतलब आपका 18 से 24 मंथ्स के बीच में बच्चे के अंदर ये ऑब्जेक्ट परमानेंस आ जाती है। ऑब्जेक्ट परमानेंस मतलब उसको पता है, अगर आपने उसको फ़ोन दिया है, अगर आपने उससे फ़ोन ले लिया और छुपा दिया तो बच्चे को पता लग जाएगा कि फ़ोन किसके पास है, मम्मा के पास ही फ़ोन है या किसी और के पास ही फ़ोन है, मुझे दे के नहीं कर रहे वो। तो उस टाइम क्या हो जाता है, बच्चे को समझ आने लग जाती है कि चीज़ें उसको नहीं दिख रही पर वो चीज़ें है, गुम नहीं हुई है, वहीं पर है, ठीक है। और इसमें एक और बिहेवियर जो है बहुत ज़्यादा कॉमन है एंड बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, that is goal directed behaviour, ठीक है। अब क्या होगा, बच्चे की सेंस, हमने बोला ना वो सेंसरी मोटर स्केल जो स्टेज है सेंसेस के थ्रू सीखता है उसमें, तो उसकी सेंस वाले जो पार है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है, ठीक है। अगर आप उसको आवाज़ दोगे वो इंस्टेंटली टर्न करेगा, आपकी साइड को नहीं भी देख रहा होगा बच्चा, जैसे आपने उसको आवाज़ दी वो इंस्टेंटली टर्न करेगा, आपकी साइड को आने लग जाएगा। वो क्या है, वो उसकी जो सेंसेस है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, उसका जो गोल डायरेक्टेड बिहेवियर है, ठीक है, जिस साइड से उसको आवाज़ आई उस साइड को वो जाने लग जाएगा। तो ये क्या है, एक गोल डायरेक्टेड बिहेवियर है। नेक्स्ट बात करेंगे अब प्री ऑपरेशनल स्टेज की, ठीक है। जो आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज है ये आपका होता है, ये आपका होता है दो से इलेवन इयर्स तक, ठीक है। आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज वैसे टू स्टेजेस में डिवाइडेड है, पहले हम इसको पढ़ेंगे फिर आपको उसके बारे में बताएंगे कि कैसे कैसे ये डिवाइडेड है। फर्स्ट आपका है कि बच्चा इस टाइम में क्या करेगा, मिस्टेक्स करेगा। कैसी मिस्टेक्स करेगा, आइडेंटिफिकेशन में मिस्टेक करेगा, ठीक है। उसके लिए क्या है, सारे जितने भी मेल्स हैं वो सारे पापा है, जितनी भी फीमेल्स हैं वो क्या है, मम्मा है। तो ये क्या कर रहा है बच्चा इस टाइम, आइडेंटिफिकेशन में प्रॉब्लम आ रही है उसको, ठीक है, क्योंकि क्या है उस टाइम उसके पास कंसेप्ट नहीं है, ऑपरेशंस नहीं है, ठीक है, जो आप जो कंसेप्ट्स है वो नहीं बिल्ड हुए उसके, ठीक है। आपको पता है उसका कोई कंसेप्ट नहीं है, बहुत इलॉजिकल बातें करेगा वो इस टाइम पे। उस अब उसके लिए सारे मेल्स क्या है, फादर है, सादे सारी फीमेल्स क्या है, मदर है। तो ये क्या है आपकी प्री ऑपरेशनल स्टेज की एक वो है फीचर है कि क्या उसको कुछ समझ नहीं आ रहा है, उसको आइडेंटिफिकेशन में प्रॉब्लम आ रही है। और नेक्स्ट है आपका कंसेप्ट नहीं है उसके पास कोई, उसको बहुत इलॉजिकल बातें करेगा वो, इस ट्रांसडक्टिव रीजनिंग करेगा, मतलब इलॉजिकल बातें करेगा हर चीज़ की, ऐसा क्यों होता है, नहीं होता है, ऐसा क्यों नहीं होता है, मतलब क्या उसके लिए क्या है कि रात में भी सन ही आता है, दिन में भी सन ही आता है, बहुत इलॉजिकल सी बातें करेगा, उसको कोई लॉजिक की अभी समझ नहीं है।
इरिवर्सिबिलिटी, इरिवर्सिबिलिटी का मतलब क्या होता है? इरिवर्सिबिलिटी का मतलब होता है उसको रिवर्स करना नहीं आएगा चीज़ें को। मतलब आपका जैसे ये हम बोल सकते हैं कि आपको पता है ये दो से इलेवन साल के बीच की बात है, तो आप बोल, जब आप स्कूल जाते हो, आप कहाँ, मतलब आप ये बोल सकते हो सिक्स टू एट ईयर्स के होते हो, तो आप क्या टेबल सीखते हो, तो टू फाइव ज़ा टेन होते हैं, हम आपको पता है टू फाइव आर टेन। बट क्या करता है बच्चा, बच्चे को सिर्फ ये पता है, बच्चे को ये नहीं पता लगता है कि फाइव टू ज़ा भी क्या हो सकता है, टेन हो सकता है, ये कंसेप्ट उसके दिमाग में नहीं आता है, ठीक है, ये चीज़ें उसके दिमाग में नहीं आती है। उसको सिर्फ इतना पता है कि five, sorry, two five are ten, not उसको ये नहीं पता कि फाइव टू ज़ा भी टेन होते हैं। नेक्स्ट इज योर एनिमिज्म। ये क्या होता है? ये होता है कि उसको ऐसा लगता है, ठीक है, तो आपने देखा होगा बच्चा इस एज का क्या करता है, अपने टॉयज़ के साथ बहुत ज़्यादा खेलता है, टॉय एज भी बोला जाता है इसको, अपने टॉयज़ के साथ बहुत ज़्यादा खेलता है और वो जब खेलता है तो उससे बातें करते खेलता है, ठीक है। और हम ये बोल सकते हैं इस टाइम उसकी प्राइवेट स्पीच बहुत होती है, प्राइवेट स्पीच, ठीक है। ये प्राइवेट स्पीच ने किस, किसने बात की थी इस पे? इस पे बात की थी आपके वाइगोत्स्की ने। बट आपके और आपके PIAGET ने क्या बोला था इस प्राइवेट स्पीच को? ईगोसेंट्रिक स्पीच बोला था। क्या बोला था आपको? ईगोसेंट्रिक स्पीच बोला था। मतलब उन्होंने इस स्पीच को ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दी थी। इस एज में जो वो स्पीच देता है, अपने से बात करता है, अपने आप को डायरेक्ट करता है। जैसे अगर वो सपोज रोड बना रहा है, ठीक है, तो वो अपने आप को बोलेगा यहाँ से नहीं, यहाँ से ऐसे नहीं करना है, यहाँ से ऐसे नहीं करता, यहाँ से ऐसा हो जाएगा, वहाँ से ऐसा होता है, तो वो क्या कर रहा है, अपने आप को डायरेक्ट कर रहा है। बट इस चीज़ को PIAGET ने इम्पोर्टेंस नहीं दी थी। उसने बोला था ये ईगोसेंट्रिक स्पीच होती है, बच्चा सिर्फ अपने आप अपने आप को ही इम्पोर्टेंस देता है, ठीक है। और एनिमलिज्म का मतलब है कि living things, sorry non living things को भी वो लिविंग थिंग्स समझता है। मतलब उसको डॉल ऐसा लगती है कि डॉल को सच में ठंड लगती है, उसको आप ब्लैंकेट दो, इसको इसको क्लोथ्स पहनाओ, उसको ठंड लगती है, इसको भी खा, इसको भी भूख लगी है, इसको भी खाना खिलाओ। तो ये सारी चीज़ें क्या है इस प्री ऑपरेशनल स्टेज में होती हैं। नेक्स्ट उन्होंने बात की थी कि जो थॉट है, पहले थॉट आएगी आपके पास, फिर लैंग्वेज आएगी, ठीक है। क्या बात की थी उन्होंने कि पहले आपके पास थॉट आएगी, फिर उसके बाद आपके पास लैंग्वेज आएगी। उन्होंने कहा था कि ये जो टाइम पीरियड है ये आपके लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमने अपनी last video stages of development में भी बात की थी कि आपकी जो ये स्टेज है यहाँ पर क्या है आपका लैंग्वेज डेवलपमेंट आपकी दो से पाँच साल तक बहुत ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा फास्ट रेट से होती है, बहुत बच्चा बहुत जल्दी सीखता है और इसी वजह से वो चैटर बॉक्स एज भी कहलाई जाती है। आपकी क्वेश्चनिंग भी बहुत ज़्यादा करता है इस एज में, ठीक है। नेक्स्ट ईगोसेंट्रिज्म होता है इस एज में उसके पास। इस स्टेज में क्या होता है, ईगोसेंट्रिज्म, हर चीज़ उसके आए मतलब जो उस उसके अराउंड ही घूमती है। उसको ऐसा लगता है कि उसके मम्मा पापा सिर्फ उसके है, उसके सिबलिंग्स के नहीं है, हर जो टॉय है वो सिर्फ उसका है, उसको शेयरिंग नहीं आती उस टाइम करने, वो किसी के साथ अपनी कोई चीज़ शेयर नहीं करना चाहता है क्योंकि वो क्या होता है, ईगो ईगो सेंट्रिक होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे कंजर्वेशन कंसेप्ट की। बच्चे के अंदर कंजर्वेशन कंसेप्ट नहीं होता। कंजर्वेशन कंसेप्ट की मतलब ये है कि आपके पास ये एग्जाम्पल बहुत पुराना है कि आपके पास एक गिलास है जो बहुत बड़ा है, नेक्स्ट गिलास जो है वो थोड़ा छोटा है बट ब्रॉड है, ठीक है, यहाँ पर ब्रॉड है। तो बच्चे को अगर बोले किसमें उसने पानी पीना है या जूस उसको किसमें चाहिए तो वो बड़े वाले गिलास पे बोलेगा, क्योंकि उसके लिए जो चीज़ उसको बड़ी दिख रही है वो चीज़ ही बड़ी है, जो चीज़ मोटी है उसको ये नहीं पता लग रहा कि इसमें क्वांटिटी ज़्यादा है इसमें क्वांटिटी कम है, उसके लिए ये चीज़ें मैटर नहीं करती। उसके लिए सिर्फ क्या मैटर करती है, हाइट, कि किस किसकी हाइट ज़्यादा है उसमें ज़्यादा कंटेंट होगा, ठीक है। सो ये कंजर्वेशन कंसेप्ट उसके पास नहीं होता। ये था आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज। अब प्री ऑपरेशन स्टेज में हमने बात की थी कि जो प्री ऑपरेशनल स्टेज है ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है आपका, तो इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। आपका प्री ऑपरेशनल स्टेज क्या है, दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक है आपका pre conceptual stage. Pre conceptual stage ये कहाँ से आता है आपका, दो से चार साल के बीच में आता है। इसमें क्या है, जो हमने बात की थी आइडेंटिफिकेशन में मिस्टेक करता है वो इसमें आ जाएगा आपका, ठीक है। आपके मोड ऑफ थिंकिंग जो है वो और रीजनिंग है वो बहुत इलॉजिकल होगी, फिर भी बच्चा इंट्यूटिव फेज में फिर भी थोड़ी लॉजिकल बातें करने लग जाएगा, ठीक है, बट यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा इलॉजिकल होगा। ईगोसेंट्रिक जो है हमने बात की थी अभी अभी, इंट्रो ईगोसेंट्रिक होगा वो इस एज में होगा, ईगोसेंट्रिक कि वो अपनी चीज़ें शेयर नहीं करेगा दो से चार साल के बीच में। फिर उसके बाद अब चार साल के बाद तो बच्चा स्कूल जाने लग जाता है, फिर उसको थोड़ी थोड़ी शेयरिंग आने लग जाती है। नेक्स्ट जो आपकी स्टेज है, इसमें फर्स्ट स्टेज थी आपकी प्री कंसेप्चुअल, नेक्स्ट आपका इंट्यूटिव फेज।
इंट्यूटिव फेज में क्या है आपका, कॉन्सेप्ट फॉर्मेशन थोड़ी थोड़ी स्टार्ट हो जाएगी, रिलेशनशिप उसको अच्छे से समझ आने लग जाएंगे, उसको समझ आने लग जाएगा मम्मा कौन है, पापा कौन है, दादाजी कौन है, दादी जी कौन है, तो वो उसको वो चीज़ें समझ आने लग जाएगी, उसको रिलेशनशिप अच्छे से बिल्ड हो जाएंगे। बट इसमें आपकी वो भी क्या एब्सेंस रहेगी, आपकी रिवर्सिबिलिटी एब्सेंस रहेगी कि उसको वो चीज़ समझ नहीं आएगी, टू फाइव ज़ा टेन, टू फाइव टू ज़ा टेन, ये चीज़ समझ नहीं आएगी। उसके लिए सिर्फ एक चीज़ ही है, उसको यही पता है टू प्लस थ्री क्या होता है, फाइव होता है, उसको ये नहीं पता थ्री प्लस टू क्या होता है, फाइव, ये चीज़ उसको अभी नहीं आएगी समझ इस स्टेज में। और ठीक है, कंजर्वेशन जो हमने बात की थी अभी अभी, कंजर्वेशन ऑफ क्वांटिटी जो है उसकी वो क्वालिटी और क्वांटिटी वाली चीज़ें भी उसको समझ नहीं आएगी। ठीक है, आपके ये दो स्टेज के मेजर मेजर जो डिफरेंस थे जो इसमें आपकी फर्दर डिवाइडेड थी वो मैंने आपको समझा दी है। नेक्स्ट है आपका कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज। सी आपने अगर नोटिस किया होगा, जैसे आपने ये देखी सेंसरी मोटर स्टेज, तो इसके नाम से पता लग रहा है सेंसरी, सेंसेस के थ्रू और मोटर के थ्रू बच्चा यहाँ पर रिएक्ट करेगा, उसके लिए ये की फीचर्स रहेंगे। नेक्स्ट हमने देखा pre operational. Pre operational, pre operational का मतलब क्या होता है? प्री का मतलब पहले, ऑपरेशन का मतलब है कि आपके मेंटल स्किल्स ऑपरेशन जो है आपका मेंटल प्रोसेसेस नहीं चल रही इस टाइम तक, वो स्टेज है। यहाँ पर बच्चा सोचेगा कम, उसको समझ कम आ रहा है इस स्टेज पे, उसका कंसेप्ट बिल्ड नहीं हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका जो वो है कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज। कंक्रीट मतलब अगर चीज़ें उसको दिखाई देगी, ठीक है, बाय सीइंग या बाय फीलिंग, मतलब टच करके वो चीज़ें समझ सकता है। ठीक है, उसके कंसेप्ट, उसके मेंटल स्किल्स बनेंगे, पर कब वो चीज़ें स्ट्रॉन्ग कब होगी, अगर उसको वो चीज़ें दिख रही है, अगर वो चीज़ें वो टच कर सकता है, तो उसके वो ऑपरेशंस, वो मेंटल स्किल प्रोसेसेस होगी। ठीक है, अब इसमें आप क्या आएगा, इसमें आपकी लॉजिकल थिंकिंग तो आ जाएगी, आपकी लॉजिकल थिंकिंग तो आ जाएगी इसमें, और कॉन्क्रीट ऑपरेशंस होंगे आपके। कॉन्क्रीट ऑपरेशंस का मतलब ये है, अगर मैं उस बच्चे को बोलूँगी कि आप कैलकुलेट करो, ठीक है, आप कैलकुलेट करो टू प्लस टू कितने होते हैं, या तो वो अपने फिंगर्स का यूज़ करेगा, या उसके पास कोई टीचर क्या करेगी, उसको दो आ, दो टॉफ़ीज़ दे देगी, दो चॉकलेट्स दे देगी और उसको बोलेगी अब आप इसको ऐड करो, तो वो बच्चा क्या करेगा, उन चीज़ों को टच करके, वो चीज़ें काउंट करके टच करके वो क्या करेगा, वो ऑपरेशंस परफॉर्म करेगा, उसकी अपनी मेंटल स्किल्स को डेवलप करेगा। तो यहाँ पर क्या है, आपकी लॉजिकल थिंकिंग भी आ जाएगी और कॉन्क्रीट, कॉन्क्रीट का मतलब है बाय डूइंग, बाय सीइंग वो चीज़ें कर सकेगा। ठीक है, इस स्टेज पे रिवर्सिबिलिटी आ जाती है। रिवर्सिबिलिटी क्या थी, हमने बात की थी कि इरिवर्सिबल है। अब इसको समझ आ जाएगा कि अगर हम थ्री प्लस टू करें तो वो फाइव होता है और टू प्लस थ्री करें तो वो भी फाइव होता है। सेवन से इलेवन ईयर्स के बीच में क्या आ जाएगा, उसको ये समझ आ जाएगी कि रिवर्सिबिलिटी नाम की भी कोई चीज़ होती है। अगर हम ऐसा करेंगे तो भी ऐसा ही होगा और ऐसा करेंगे तो भी ऐसा ही होगा, ठीक है। और यहाँ पर उसके पास इंडक्टिव रीजनिंग होती है। इंडक्टिव रीजनिंग का मतलब ये है कि वो एग्जाम्पल से कंसेप्ट्स की तरफ जाएगा, ठीक है, रूल्स की तरफ जाएगा एग्जाम्पल से। अगर कोई रूल, इसमें आप एक ये एग्जाम्पल दे सकते हो कि कैसे आप एग्जाम्पल से रूल समझा सकते हो। अगर हम बच्चे को ऐसे बोलेंगे कि you should brush your teeth daily, तो वो बच्चा क्या करेगा, उस चीज़ को इग्नोर कर देगा, उसको वो चीज़ समझ नहीं आएगी कि टीचर है ऐसी ही बोलती रहती है, ऐसे ही आपको ज्ञान बांटती रहती है। बट अगर आप बच्चे को ये समझाओगे कि अगर आप ब्रश नहीं करोगे, एग्जाम्पल दोगे क्योंकि क्लास में ऐसा बच्चा होगा जिसके दांत सड़ गए होंगे, ठीक है, उनको कैविटी प्रॉब्लम होगी तो उसके पेन हो रही होगी, तो आप उसको क्या दोगे, अगर आप उनका एग्जाम्पल दोगे कि अगर आप ब्रश नहीं करोगे तो क्या होगा, आपके आपके टीथ भी वैसे ही हो जाएंगे जैसे आपके फ्रेंड के हो गए हैं। तो उस टाइम क्या होगा, वो एग्जाम्पल से समझेगा, रूल की तरफ आएगा। रूल क्या है यहाँ पर, आपको आपको ब्रश डेली करना है, टू टाइम्स करना है डे में। तो ये क्या है, एग्जाम्पल से रूल की तरफ आना, ये इसको क्या बोलते हैं आप, इंडक्टिव रीजनिंग बोलते हैं। कंजर्वेशन का कंसेप्ट समझ आ जाएगा, उसको पता लग जाएगा कि हाइट से कुछ नहीं होता है, क्वांटिटी भी मैटर करती है, क्वांटिटी भी मैटर करती है कि इतना किसमें ज़्यादा क्वांटिटी है वो ज़्यादा मैटर करती है। उसके पास सीरिएशन आ जाएगी, ठीक है, वो छोटी सी चीज़ें को बड़ा असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर उसको समझ आ जाएगा कि अगर मैं बोलूँगी उसको कि हाइट ऑर्डर में खड़े हो जाओ, आप हाइट वाइज खड़े हो जाओ, तो वो बच्चा वैसा अपने आप को ऑर्गेनाइज करना सीख जाएगा, ठीक है। अब क्या करेगा वो मल्टीपल एस्पेक्ट्स को फॉलो करने लग जाएगा, ठीक है। क्या करेगा, मल्टीपल एस्पेक्ट्स को फॉलो करने लग जाएगा। अगर मैं उसको सर्कल के बारे में पढ़ाऊंगी वो सर्कल भी समझ आ जाएगा उसको, स्क्वायर के बारे में पढ़ाऊंगी या रेक्टेंगल के बारे में पढ़ाऊंगी वो भी आ जाएगा, स्क्वायर के बारे में पढ़ाऊंगी वो भी समझ आ जाएगा। तो वो क्या कर रहा है, मल्टीपल एस्पेक्ट्स को अपने कंसिडर कंसिडरेशन में ले रहा है। तो ये था आपका concrete operational stage. Concrete operational stage में क्या होता है, आपके सीइंग बाय डूइंग, ठीक है, आप टच करके देख कर सीखते हैं, पर आपको क्या है, आपका आ, वो चीज़ मेंटली आप उतने डेवलप तो नहीं हुए होते हो, बट आप कैसे, अगर आपको वो चीज़ें एग्जाम्पल एग्जाम्पल से आप रूल्स की तरफ जा सकते हो, इंडक्टिव रीजनिंग आपके अंदर आ गई होती है। नेक्स्ट बात करेंगे हम फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज की, जो आपकी आपके एडोलेसेंस एज में होता है, आपके ट्वेल्व से एटीन ईयर्स के बीच में होता है।
इसमें क्या है, आपकी एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग आती है, मतलब अब बच्चे को मेंटली वो कैल्क मतलब चीज़ें दिखाने की ज़रूरत नहीं है, आप उसको वो फिंगर्स का यूज़ नहीं करेगा अपनी मैथ्स कैलकुलेशन में, आप उसको इमेजिन करने के लिए बोलेंगे कुछ कि आप इमेजिन करिए, imagine you have this a full basket of apples, तो वो उस चीज़ को इमेजिन कर लेगा, आपको वो चीज़ दिखाने की ज़रूरत नहीं है। उस इस एज को गैंग एज भी बोला गया है आपका। एडोलेसेंस ईगोसेंट्रिज्म में आ जाता है यहाँ पर आप पे, मतलब एडोलेसेंस वाला ईगोसेंट्रिज्म आ जाता है आपके अंदर। मतलब जब बच्चा एडोलेसेंस में होता है तो उस उसको लगता है दुनिया उसके ही अराउंड इवॉल्व कर रही है, ठीक है, रिवॉल्व कर रही है। आपको पता है कि बच्चा क्या करता है, बार बार मिरर देखेगा, तो वो क्या है, ईगोसेंट्रिज्म का एक पार्ट है कि मिरर देखेगा, उसको बेस्ट दिखना है, उसको ऐसा लगता है कि हर लोग उसको ही नोटिस कर रहे हैं, तो ये सारे क्या है, ईगोसेंट्रिज्म है। अब उसके अंदर डिडक्टिव रीजनिंग आ जाएगी। इंडक्टिव रीजनिंग क्या थी आपकी, एग्जाम्पल से, एग्जाम्पल से कहाँ के लिए जा रहे थे, इंडक्टिव रीजनिंग क्या थी, एग्जाम्पल से आपने क्या किया था, रूल समझा था। अब क्या है इसमें इंडक्टिव में होता है कि आप रूल से एग्जाम्पल समझते हो, ठीक है। जैसे आपका कर्फ्यू वाला रूल है, अगर कि आप कर्फ्यू में बाहर नहीं जा सकते, ये एक रूल है, ठीक है। अब आपको आपने इस बारे में पढ़ लिया है कि कर्फ्यू में कि क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है, इसलिए आप बाहर नहीं जा सकते हो। तो अब आप क्या करोगे, उसका एग्जाम्पल समझोगे कि हाँ वहाँ पर कर्फ्यू लगा था इसलिए यहाँ पर ऐसी ऐसी चीज़ें हुई, क्योंकि आपने क्या था, आपने रूल पढ़ा था, तो इसलिए आप क्या करोगे, रूल से एग्जाम्पल की तरफ जाते हो। इस एज में क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा होती है, डाइवर्जेंट थिंकिंग हो जाती है, बच्चा एक एस्पेक्ट पे नहीं सोचता, वो हर एस्पेक्ट पे सोचने लग जाता है, अपनी आइडेंटिटी के बारे में आ, सोचने लग जाता है कि उसने अपनी आइडेंटिटी कैसे बनानी है, कैसे उसने वर्ल्ड को फेस करना है, अपना फ्यूचर, अपना करियर कैसे बनाना है। तो ये थे आपके पियाजे के चार important stages of cognitive development. और आपने आई होप आपको ये टर्मिनोलॉजीज़ भी अच्छे से समझ आई होगी, ये जो कॉग्निटिव प्रोसेसेस है। अगर इसको आपको इस वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी डाउट रह गया तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक कर सकते हो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो। बाकी अगर आप इस चैनल पे नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकॉन प्रेस कर दें। Thank you.